तो ज़्यादा जानकारी के साथ अरुण हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो अरुण, बोकारो में चुनाव आयोग की बैठक चल रही है, क्या कुछ जानकारी है आपके पास?
विधानसभा चुनाव की घोषणा के साथ साथ इलेक्शन कमीशन ने अपनी सक्रियता बढ़ा दी है और उनकी गहमा गहमी पूरी तरह से राज्य में निष्पक्ष और भयमुक्त वातावरण में इलेक्शन कैसे हो, इसको लेकर अधिकारियों के साथ लगातार उनके वन टू वन कॉन्टैक्ट हो रहा है। और आज मुख्य चुनाव आयोग के निर्देश पे डिप्टी इलेक्शन कमिश्नर धन यहाँ बोकारो पहुँचे हैं और उनके साथ राज्य चुनाव के जो प्रमुख है विनय चौबे जी वो हैं और आई एडीजी अभियान मुरारी लाल मीना, ये तीन अधिकारी आए हैं यहाँ पे। और उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल के तमाम डीसी और एसपी के साथ अभी समीक्षा बैठक इस बोकारो निवास में होने जा रही है। ये पहले चरण का जो वो लगभग 11 बजे के बाद यहाँ पहुँचे हैं, 11 बजे पहुँचना था लेकिन थोड़ी विलंब से पहुँचे हैं, तो बा-, 12 बजे से अधिकारियों के साथ एक राउंड की उनकी समीक्षा बैठक हो चुकी है। अभी लंच के बाद दूसरे राउंड में फिर से वो उनकी जो समीक्षा बैठक होगी, उसके बाद वो मीडिया से रूबरू होंगे और क्या कुछ किस तरह तैयारियों पर संतुष्टि हुए हैं या नहीं, ये उसकी जानकारी देंगे। तो फिलहाल कहें पुनीता तो यहाँ पे अंदर में चल रही है गहन मंथन और सभी जिलों के जिलाधिकारी और एसपी अपने अपने जिलों और एसपी में क्या कुछ है, किस तरह के इलेक्शन को संपन्न कराने की तैयारी उनके द्वारा की गई है, कैसे वोटरों को मतदान केंद्र तक पहुंचाया जाए, इसके प्रयास की उनकी जानकारी दी जाएगी। जी
अरुण, जानना चाहेंगे बैठक कब तक चलेगी और इस बैठक में क्या कुछ निकलकर सामने आएगा?
देखिए पुनीता, बैठक कब तक चलेगी, चूंकि ये आठ जिलों का है, पूरे उत्तरी छोटा नागपुर का मामला है ये, और इसमें चलना है पूरी आठ जिलों की पूरी समीक्षा होनी है जो चुनाव से संबंधित उन्होंने क्या कुछ तैयारी कर रखी है। तो इलेक्शन कमीशन देर शाम तो हो सकती है तीन चार बज जाएं जब यह मीटिंग का समापन हो, क्योंकि दो बजे से स्टार्ट ही होना है तो दो घंटे तो अमूमन ये माना जा रहा है जो चार बजे तक इस मीटिंग को होना का, होने की बात है। और जहाँ तक इस मीटिंग के क्षण के आने की बात है, ये इलेक्शन कमीशन का जो अपना डायरेक्शन है उसका जिलों में किस तरह का अनुपालन हुआ है मतदान को कराने में, इस पर चर्चा होगी। और जिलों को स्पष्ट ये डायरेक्शन दिया जाएगा जो आप जो इलेक्शन कमीशन का गाइडलाइन है उसका अनुपालन हर हाल में करें और मतदाताओं को निर्भीक होकर भयमुक्त वातावरण में पोल कराने के लिए मतदान केंद्रों तक पहुंचने के लिए परसेंटेज मतदाताओं का बढ़े, इसका पुरजोर कोशिश करें। अभी तक तो ये संभावना है, लेकिन जब मीटिंग समाप्त हो जाएगी उसके बाद इलेक्शन कमीशन से बात हो पाएगी। जी।
तो बहुत बहुत शुक्रिया अरुण, तमाम जानकारी के साथ हम फिर से आपके साथ जुड़ेंगे। तो चुनाव आयोग की बैठक आज बोकारो में चल रही है और आ, कल फिर से रांची में एक चुनाव आयोग की।